नमस्कार दोस्तों, स्टॉक क्रीज के एक और वीडियो में मैं आपका स्वागत करता हूँ। दोस्तों आज बात करते हैं तीन चार स्टॉक के बारे में मैं आपसे बात करना चाहूँ जिसके अंदर ज़बरदस्त ट्रेड की अपॉर्चुनिटी है। मैं बात जब ट्रेड की कर रहा हूँ तो मैं बात कर रहा हूँ swing trade की, यानी कि एक स्विंग से लेकर दूसरे स्विंग तक जाने की ट्रेड की अपॉर्चुनिटी की बात कर रहा हूँ। और डिफरेंट लॉजिक है, आप इस लॉजिक से एग्री कर सकते हैं और डिसएग्री कर सकते हैं, आपकी मर्जी। पैसा अल्टीमेटली पैसा आपका है, आप अपने पैसे के ऑनर हैं, तो आपको डिसाइड करना है कि क्या करना है क्या नहीं करना। अगर कन्विंसिंग लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को चाहे तो शेयर कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। नहीं कन्विंसिंग लगे तो आप रिजेक्ट कर सकते हैं दोस्तों। तो चलिए आज मैं <clears throat> जिस स्टॉक के बाद में बात करता हूँ वो है पहला स्टॉक मेरा Divis लैब। देखिए Divis लैब को मैं बार बार आपको यहाँ से भी मैं आपको पकड़ने की कोशिश कर रहा हूँ और मैं ऑलरेडी इन्वेस्टेड हूँ, ठीक है। ये Breakout तो, तो भी मैंने दिया, ये जब एकुमुलेशन चल रहा था तब भी, भी मैंने दिया, ये जब पॉइंट एग्जैक्ट इस कॉलम पर जब रिटेस्ट कर रहा था तब भी मैंने आपको बताया और मैंने खुद इसी रिटेस्ट पॉइंट पर खुद मैंने अपना एंट्री बनाया था, ठीक है ना। आज के डेट ये गया लगभग पाँच परसेंट की तेजी के साथ, यहाँ पर देख सकते हैं चौवन सौ छब्बीस रुपया पैंतालीस पैसा पर गया। मैंने अभी प्रॉफिट बुक नहीं किया है, कल के सत्र में अगर इसके ऊपर से निकलता हुआ दिखा तो मैं अपना प्रॉफिट बुक कर लूंगा। लॉजिक क्या है, रीजन क्या है, मैं बताता हूँ आपको, ठीक है। हो सकता है कि आपको लगे मैं गलत हूँ, कुछ क्वांटिटी तो मैं 50% अपना यहाँ पर बुक करने वाला हूँ। अगर मैंने मैं यहाँ पर माल उठाया हूँ तो भाई मैं यहाँ पर बहुत अच्छा प्रॉफिट में हूँ, मैं बुक करने वाला हूँ। रीजन क्या है बुक करने का मैं आपको बताता हूँ। लेके चलता हूँ मैं मंथली चार्ट पे। मंथली चार्ट पे मैं आपको दिखाता हूँ, आपको रीजन समझ में आएगा क्यों मैंने बोला है कि मैं यहाँ पर बुक कर लूंगा। आप देखिए ये मैंने मंथली चार्ट लगा लिया, ठीक है। ये पॉइंट नोट कीजिए और आज का पॉइंट नोट कीजिए, ठीक है। मैं थोड़ा सा आपको थोड़ा सा आपको मैं लेके चलता हूँ। चौवन सौ चौवन सौ थर्टी वन जो है ये प्रीवियस स्विंग इसका हाई है और ये प्रीवियस स्विंग आज के दिन इन्होंने इसी हाई को टच किया। ये मेरा रीजन है कि मैं बोल रहा हूं कि मैं थोड़ा सा अपना प्रॉफिट बुक करूंगा, क्योंकि ये मंथली टाइम फ्रेम पर फर्स्ट अटेम्प्ट होगा इसका ऑल टाइम हाई एटीएच। मैं 50 वीक हाई की बात नहीं कर रहा हूँ, 50 वीक हाई तो बहुत पहले यहीं पर चला गया था, 52 week all time high pro को बुक सॉरी ब्रेकआउट करने की कोशिश कर रहा है, जो कि 99% फेलियर ही होता है। इसलिए मैं यहाँ पर अपना प्रॉफिट, क्योंकि मैं यहाँ पर एंट्री लिया हूँ 4000 के आसपास में, मैं अपना प्रॉफिट सिक्योर करूंगा 50% और 50% होल्ड करूंगा कि थोड़ा सा रिटेस्टमेंट ले और रिटेस्टमेंट लेने के बाद थोड़ा सा ये नीचे आए, नीचे आने के बाद वापस, क्योंकि अब ये लेवल इसका 5000 का ये लेवल जो है ये लेवल जो है इसका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का काम करेगा। इस लेवल में वापस आकर इसको रिटेस्ट करे, फिर मैं वापस एंट्री लूँगा और वो ब्रेकआउट सक्सेसफुल करने की तैयारी करूँगा। तो मेरा पहला सजेशन, जो लोग मेरी बात मानकर यहाँ पर अगर एंट्री लिए हुए हैं वो अपनी फिफ्टी परसेंट प्रॉफिट बुक कर सकते हैं दोस्तों। दूसरा स्टॉक है मेरा Tata power का, जिसमें मैं आपको Tata power का देखिए डे टाइम फ्रेम लगा के रखा हूँ। ये इस पॉइंट पर देख सकते हैं चार सौ अड़सठ, चार सौ पैंसठ के पास ये बार बार असिस्टेंट फेस कर रहा है, एक दो तीन चार, और ये जब जब अपने स्टेशन पे आता है तब तक यहाँ पर इसको सपोर्ट मिल रहा है और नए बार इसको लेके जा रहे हैं। आज के दिन का देख सकते हैं बुलिस मारबोजू कैंडल, ठीक है, बुलिस मारबोजू कैंडल अगर आपको पहचानना हो तो देखिए आज के दिन का कैंडल Tata power में जाकर आप देख सकते हैं आज के दिन का क्या जबरदस्त कैंडल है। पिछले लगभग 15-20 दिन के इस कंसोलिडेशन को एक ही कैंडल ने पार कर दिया। अब इसके ऊपर अपनी पोजीशन बना सकते हैं और ब्रेकआउट का पोटेंशियल है ये ब्रेकआउट, क्योंकि ये फिफ्थ टाइम ट्राई करेगा, ब्रेकआउट पॉसिबल है इसमें। तो इसी पोटेंशियल को बुनाने के लिए हम ब्रेकआउट का ट्रेड यहाँ पर हम पोजीशन अपना बिल्ड करेंगे और ब्रेकआउट हो गया तो क्वांटिटी बिल्ड करेंगे। आप चाहे तो इसके नीचे का एसएल ले सकते हैं। मेरा एसएल तो हमेशा ये लाइन रहता है, ठीक है ना, 200 डेज के नीचे का लाइन का मेरा एसएल रहता है दोस्तों। तीसरा स्टॉक मेरा हो गया आज के दिन का एलेम्बिक फार्मा। एलेम्बिक फार्मा में देखिए सेम का सिचुएशन क्या हो रहा है। एलेम्बिक फार्मा का ये हो गया APPPL limited day time frame है। यहाँ पर आप देख सकते हैं 1250 के ऊपर इसको जबरदस्त रेसिस्टेंट फेस हो रहा है। और जैसे मैं बार बार आपको समझाता हूँ, हर बार मैं समझाता हूँ कि थ्री ई एम ए का ये चार्ट पैटर्न जो है, ये तीन लाइन जो है ना, ये स्टेशन के लिए काम करते हैं, यानी कि डायनेमिक सपोर्ट है। एक बार फिर से समझाता हूँ, मान लीजिए जिस आदमी को ट्रेड यहाँ पर चला गया, इसकी ट्रेन यहाँ पर मिस हो गई, वो यहाँ पर जाकर ट्रेन नहीं ना पकड़ेगा। अब वो आदमी कहाँ पर अपनी ट्रेन का और एंट्री लेने के लिए कहाँ कोशिश करेगा, या स्टेशन के नजदीक पकड़ने की कोशिश करेगा। तो यहाँ पर देखिए जैसे इसने रेड लाइन को 100 डेज को टच किया है, थोड़ा दिन यहाँ पर कंसोलिडेट किया और वापस बाउंस बैक करके 1250 के पास चला गया। इसलिए मैं बार बार बोलता हूँ कि इन तीनों लाइन के पास एंट्री सबसे सेफ रहता है और हाईली रिवार्डिंग रहता है। हाईली रिवार्डिंग मतलब 10 ट्रेड में से आपका एक ही ट्रेड में एसएल लगेगा और ये एसएल लगेगा बहुत ही छोटा होगा। ब्रेकआउट पे ट्रेड तेज भागता है, लेकिन अगर एसएल लगा तो बड़ा एसएल होता है, ब्रेकआउट फेलियर में आदमी फंस जाता है। स्टेशन पर एंट्री लेने पर थोड़ा सा हो सकता है थोड़ा दिन आपको तकलीफ दे, थोड़ा सा तेज ना चले। मान लीजिए इस कैंडल पर लिए रहते आप तो एक दो तीन तीन चार दिन आपको तड़पाया रहता, लेकिन उसके बाद लेकर गया तो तेज गया, लेकिन एसएल भी नहीं लगता आपको। तो एलेम्बिक फार्मा में ब्रेकआउट की पूरी पोटेंशियल है। कल के सत्र में देख सकते हैं, इस हफ्ते में अभी तीन दिन की ट्रेनिंग बाकी है, फ्राइडे तक ब्रेकआउट मिलेगा तो आप अपनी पोजीशन बना सकते हैं दोस्तों। एलेम्बिक फार्मा मेरा तीसरा स्टॉक हो गया। चौथा स्टॉक हो गया walchand इंडस्ट्री। walchand इंडस्ट्री का आप यहाँ पर देख सकते हैं डे टाइम फ्रेम है और इस पे मैं आपको बता रहा हूँ क्लियर कट अपने स्टेशन पे, एंट्री स्टेशन पे ट्रेनिंग में आपको मिल रहा है अपॉर्चुनिटी। यहाँ पर देख सकते हैं 435 436 रुपया का इसने हाई बनाया।
अभी स्टेशन पर आपको एक रेड कलर का आपको नज़र आ रहा होगा, अपने डायनेमिक सपोर्ट के पास एक हैमर कैंडल जैसा बनाया है और हैमर कैंडल को अगले दिन ही एक बुलिश इनगल्फिंग कैंडल ने कवर कर लिया 321 322 के ऊपर। अब इसी के ऊपर अपनी क्वांटिटी बिल्ड कर सकते हैं और 433 के लेकर टारगेट को लिए जा सकते हैं। ये वाला लाइन आपका एसएल रहेगा, ठीक है, वालचंद इंडस्ट्री में। और आप जाकर प्रीवियस में देख सकते हैं कि जब जब ये आता है अपने स्टेशन के करीब में, जब जब अपने आता है स्टेशन करीब में, यहीं से बाउंस बैक करके जाता है, ठीक है। तो एसएल के डरने की ज़रूरत नहीं है, ये डायनेमिक सपोर्ट के है, इसके नीचे का एसएल लगा के 250 के नीचे का एसएल लगा ले, ठीक है, और इसके ऊपर पोजीशन बिल्ड करें और लेकर जाए 433 तक के। दोस्तों दोस्तों ये वीडियो पसंद आए तो ठीक है, अगर नहीं है तो आप अपना ट्रेड अपने हिसाब से कीजिएगा। आप अपने ये चारों स्टॉक अपने जो भी ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है उस पर डालिए, जो भी आप यूज़ करते हैं टेक्निक उस पर डालिए, अगर सुटेबल है तो ही कीजिएगा दोस्तों। Thank you.